हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां हम देख रहे हैं सीएसएस। और सीएसएस के आज के इस क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कि बॉर्डर में इमेज हम लोग किस प्रकार देंगे। जैसे आप सबको पता है कि हम लोग बॉर्डर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे डीव है और यहाँ पे हम लोग क्या करते थे, यहाँ अगर मैं डीव में बॉर्डर देना चाहूँ तो कुछ इस प्रकार से हम लोग को लिखना होता था। यहाँ पे हम लोग लिखते थे B O R D E R border, और उसके बाद यहाँ पे हम लोग पिक्सल देते थे। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं दूँ 15 पिक्सल, उसके बाद में फिर यहाँ पे मैं स्टाइल दूँ इसका सॉलिड, और यहाँ पे हम लोग कलर देते थे, ठीक है। और इसको फिर मैं यहाँ ले जाऊँ और यहाँ अगर मैं रिफ्रेश कर दूँ इस प्रकार से, तो देखिए एक बॉर्डर आ जाता था। तो अब यहाँ पे जो रेड कलर का बॉर्डर आ रहा हमारा, यहाँ पे हम चाहे तो ये बॉर्डर का बजाय यहाँ पे ये बॉर्डर मतलब कलर, बॉर्डर कलर का बजाय यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ट्रांसपेरेंट, और इसके बजाय मैं यहाँ पे क्या देना चाहता हूँ, मैं यहाँ पे देना चाहता हूँ इमेज। तो उसके लिए क्या करना होगा, हम लोगों को यहाँ पे लिखना होगा border, B O R D E R border, उसके बाद लिखना होगा इमेज, और उसके बाद लिखना होगा सोर्स। और फिर यहाँ पे यूआरएल की मदद से हम लोग का जो इमेज जो हम बॉर्डर में अप्लाई करना चाहते हैं उसका यहाँ पे हम लोगों को पाथ देना होता है, ठीक है। तो जैसे मैंने जो फोल्डर में इमेज रखा है उसका नाम है border dot J P G, ठीक है। देखिए मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे, इसको मैं अगर क्लिक करूँगा तो ये फोल्डर का सारा जो जो फोल्डर अवेलेबल है वो सारा यहाँ दिखा रहा है। तो इसी में देखिए बॉर्डर डॉट जे पी जी एक इमेज है, और अगर ये इमेज भी आप देखना चाहते हैं तो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए ये इमेज है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, यूआरएल के अंदर में उस इमेज का नाम लिखा, और उसके बाद मैं यहाँ पे अगर इसको रिफ्रेश कर दूँ तो देखिए अभी इमेज आ रहा है, और ये चारों कॉर्नर में दिखा रहा होगा। देखिए चारों कॉर्नर में अगर ध्यान से देखेंगे तो ये बहुत छोटा से यहाँ पे इमेज दिख रहा है हम लोग को, ठीक है। अब इसको हम लोग क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे एक और प्रॉपर्टी अगर यूज़ कर ले हम लोग यहाँ पे, जैसे अगर मैं यहाँ पे लिखूँ बॉर्डर, इसको मैं बंद कर देता हूँ थोड़ा इस तरह से, हाँ। अब देखिए यहाँ पे अगर मैं लिखूँ B O R D E R border, और उसके बाद में फिर इमेज बॉर्डर इमेज, और उसके बाद में मैं रिपीट ये प्रॉपर्टी अगर यूज़ करूँ, और यहाँ पे हम लोग इसको रिपीट रख देते हैं, ठीक है। और फिर मैं यहाँ पे जाऊँ और अगर मैं इसको रिफ्रेश करूँ तो ये जो रहेगा आपका रिपीट होगा, लेकिन अभी भी रिपीट नहीं हुआ है क्योंकि हम लोगों को और एक प्रॉपर्टी यूज़ करना पड़ेगा, और वो प्रॉपर्टी कुछ इस प्रकार से है, बॉर्डर और उसके बाद में फिर आपका इमेज और उसके बाद में स्लाइस। देखिए स्लाइस क्या करेगा, उसको पार्ट में निकाल देगा, जो इमेज है हमारा उसको पार्ट पार्ट में बांट देगा। वो किस प्रकार से लिखेंगे, जैसे पूरा इमेज का अगर मान लीजिए कि मैं टेन परसेंट यूज़ करना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं अगर टेन परसेंट लिखूंगा तो पूरा इमेज का टेन परसेंट जो रहेगा वो उसी को ही आपका यहाँ पे बांट देगा काट काट के। देखिए जैसे मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर रहा हूँ तो ये टेन परसेंट इमेज का निकाल के उसको यहाँ पे बांट दिया, ठीक है। इसको अगर मैं थोड़ा बड़ा करूँ, एक मिनट, यहाँ पे जाते हैं हम लोग और कंट्रोल प्लस दबा रहे हैं, ठीक है। एक इसको थोड़ा देर के लिए मैं हटा देता हूँ यहाँ से। हाँ, अब मैं इसको थोड़ा बड़ा करता हूँ, देखिए तो देखिए यहाँ पे आपको हल्का से दिख रहा होगा, यहाँ पे भी ये पार्ट आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने टेन परसेंट दिया था और फिर यहाँ जाके यहाँ पे मैं दे देता हूँ थर्टी परसेंट, देखिए, ठीक है। और तो ये वाइड और हाइट हिसाब से पकड़ के चलिए, ठीक है, काम करता है। इसको अगर रिफ्रेश करेंगे हम लोग तो देखिए इधर में देखिए ये जो ऊपर में जो आ रहा है ये परसेंट अलग हो जाएगा और यहाँ पे लेफ्ट और राइट जो आ रहा है इसके लिए अलग परसेंट हो जा रहा है, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे बढ़ा दूँ, यहाँ मैं ट्वेंटी परसेंट कर दूँ और उसके बाद मैं यहाँ जाऊँ और फिर मैं यहाँ पे अगर रिफ्रेश कर दूँ तो देखिए अभी ये जो हमारा बॉर्डर होगा वो कुछ इस प्रकार से आएगा, मतलब उतना हिस्सा इमेज का वो निकाल के बॉर्डर में सेट करता है। अब इसी चीज़ को कुछ इस प्रकार से भी हम लोग कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे मैं लिखूं, मान लीजिए कि यहाँ पे मैं लिखता हूँ फोर्टी फोर पिक्सल हिसाब से आप पकड़ लीजिए, ठीक है, फोर्टी फोर पिक्सल, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ थर्टी थ्री पिक्सल। और उसके बाद अगर हम लोग जाते हैं और यहाँ पे अगर हम लोग इसको रिफ्रेश करते हैं तो देखिए अब बॉर्डर, अब ये हमारा कुछ इस प्रकार से दिखेगा, ठीक है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है। और एक चीज़ मैं आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे बहुत सारे जगह में हो रहा है, जैसे यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो जा रहा है कि आधा वाइट और आधा रेड में आ जा रहा है, एक के ऊपर एक चढ़ जा रहा है, यहाँ पे भी एक के ऊपर एक चढ़ जा रहा है। तो इसको अगर सॉर्ट आउट करना चाहते हैं आप तो यहाँ पे रिपीट के बजाय अगर मैं राउंड लिख दूँ, R O U N D round लिख दूँ और उसके बाद यहाँ पे जाऊँ और फिर मैं अगर रिफ्रेश करूँ तो देखिए अब वो वाला जो प्रॉब्लम आ रहा था कि एक स्टार के ऊपर एक आ जा रहा था वो अभी यहाँ पे नहीं आ रहा, बट यहाँ पे वो प्रॉब्लम है। देखिए यहाँ पे है, फिर यहाँ पे वो प्रॉब्लम है। तो इसको फुल्ली अगर हम लोग को सॉर्ट आउट करना है तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं कि इंस्पेक्ट में जा सकते हैं। जैसे ज़्यादा वहाँ पे नंबर के हिसाब से अगर आप दिमाग कैलकुलेट करना, दिमाग लगाना अगर नहीं करना चाहते, आप सिंपल क्या करिए, आप यहाँ आ जाइए और यहाँ आने के बाद में आप अपना डीप को सेलेक्ट करिए।
ग्रीप को सेलेक्ट करने के बाद में देखिए यहाँ पे जैसे थर्टी थ्री दिया हुआ है, यहाँ पे अगर मैं रखूँ और फिर मैं यहाँ पे अगर कुछ नंबर दूँ तो देखिए ये आगे बढ़ रहा है है ना? और देखिए अब ये परफेक्ट यहाँ पे, यहाँ तो परफेक्ट हो गया है। अब यहाँ पे भी अगर हम जाके कुछ नंबर दे, बढ़ाए या घटाए, ठीक है, इतने ही रहने देते हैं हम लोग 40 और 19 और यहाँ पे भी जाके हम लोग 40 और यहाँ पे अगर हम लोग इसको 19 कर देते हैं और फिर यहाँ पे वापस आते हैं और इसको मैं काट दूँ और उसके बाद में देखिए अब ये जो हमारा बॉर्डर है कुछ इस प्रकार से नज़र आएगा हम लोगों को, ठीक है। और एक काम करते हैं हम लोग यहाँ ऊपर में थोड़ा से पैडिंग भी दे देते हैं। पैडिंग मैं यहाँ पे 25 पिक्सल दे दे रहा हूँ और फिर यहाँ जाते हैं हम लोग और इसको एक बार रिफ्रेश कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद में अब मैं क्या करने वाला हूँ, देखिए यहाँ राउंड देखे हम लोग, रिपीट देखे हम लोग, और एक होता है आपका स्ट्रेच, है ना। तो अगर हम लोग यहाँ पे स्ट्रेच वाला प्रॉपर्टी यूज़ कर लें, यहाँ पे देखिए दो बार दिया मैंने, एक तो राउंड दिया और एक तो स्ट्रेच दिया। ऐसा करने पे क्या होगा कि जब हम लोग यहाँ पे आएंगे तो देखिए ये जो है आपका लेफ्ट और राइट जो है वो स्ट्रेच हो जा रहा है, लेफ्ट और राइट जो है वो आपका स्ट्रेच हो जा रहा है, ऊपर वाला जो है वो आपका टॉप और बॉटम जो है वो आपका राउंड है, ठीक है। बट यहाँ पे मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं पूरा को ही राउंड रखना चाहता हूँ, ठीक है, इसको मैं राउंड ही रखूँगा। Then हम लोग और एक प्रॉपर्टी देख लेते हैं। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ बॉर्डर इमेज और फिर wide, border image wide. Border image wide में जैसे कि मैं यहाँ पे अगर 40 पिक्सल लिख दूँ और उसके बाद यहाँ जाऊँ और इसको मैं रिफ्रेश कर दूँ तो ये देखिए जो इमेज है मेरा, एक एक इमेज करके जो ये आ रहा है उसका क्या हो जा रहा है, उसका आपका जो बॉर्डर है वो बढ़ जा रहा है, मतलब ये जो साइज है वो बढ़ जा रहा है। इसको हम लोग यहाँ पे अगर 20 पिक्सल लिखेंगे और फिर यहाँ पे मैं जाऊँ अगर, तो देखिए कुछ इस प्रकार से ये दिखेगा, ठीक है। इसको हम लोग कम बेसी करके भी अच्छा कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने 40 दिया था, अगर इसको हम लोग यहाँ पे 15 दे दे और उसके बाद मैं यहाँ पे अगर आऊँ तो अब ये कुछ इस प्रकार से दिखेगा, ठीक है। अच्छा ठीक है, अभी तो हम लोग क्या दे, देख लिए है, रिपीट देख लिए, स्लाइस देख लिए, सोर्स देख लिए, वाइड देख लिए। अब हम लोग और क्या देख सकते हैं, हम लोग एक प्रॉपर्टी और देख लेते हैं, जैसे कि border, B O R D E R border, और उसके बाद में इमेज, और इमेज के बाद में यहाँ पे आउटसेट। आउटसेट में हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर मैं 10 पिक्सल लिखूँ तो ये 10 पिक्सल मतलब वो जो उसका वाइड है वो थोड़ा बढ़ जाएगा। और जैसे देखिएगा ध्यान से, ये आपका बढ़ेगा, देखिए इस प्रकार से ये फैल जाएगा, जो हमारा ये बॉर्डर था इस प्रकार से ये फैल जाएगा, ठीक है। तो ये सारा प्रॉपर्टी होता है, ठीक है। क्या क्या होता है, एक होता है इमेज सोर्स, जिसमें हम लोग जो इमेज यूज़ कर रहे हैं उसका सोर्स देते हैं। उसके बाद में एक होता है स्लाइस, जितना इमेज मतलब आपको पूरा पूरा इमेज का जो पार्ट को मतलब वो टॉप से काटता है, ऊपर से काटेगा वो। जैसे कि मैं बता देता हूँ कैसे काट रहा वो, यहाँ पे जैसे इमेज है ये वाला, तो हम लोग जैसे क्रॉप करते हैं ना, तो पर्टिकुलर ये एक स्टार है जैसे, तो इसको हम लोग यहाँ पे सेलेक्ट कर दिए तो वो हिसाब से इसको काट रहा है, ठीक है। उसका हिसाब से वो हाइट और वाइड ले रहा है और उसको वो बांट रहा है, ठीक है। और इसको हम लोग कम बेसी करेंगे तो वो फिर आधा आधा स्टार चाहिए रहेगा, तो फिर इसका लेंथ हम लोग कम देंगे, यहाँ से यहाँ तक देंगे, वो काटेगा उसको, ठीक है। उसी प्रकार से स्लाइस करता है और फिर रिपीट हम लोग जब करते हैं तो उसको उसी पार्ट को वो क्या कर देता है, रिपीट कर देता है। रिपीट में हम लोग राउंड लिख सकते हैं, स्ट्रेच लिख सकते हैं और रिपीट भी लिख सकते हैं, ठीक है। और वाइड मतलब कितना बड़ा छोटा रखना चाहते हैं, उसका वाइड कितना देना चाहते हैं, उसके लिए वाइड प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं। आउटसाइड मतलब बॉर्डर को आप एक्सटेंड करवाना चाहते हैं, उसके लिए आउटसाइड यूज़ कर सकते हैं। और ये सारा प्रॉपर्टी, ये जो सारा प्रॉपर्टी है यहाँ हम लोग यूज़ किए थे, इसको सिर्फ हम लोग एक ही प्रॉपर्टी में भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे लिखूँ बॉर्डर और उसके बाद यहाँ पे मैं लिखूँ इमेज, बॉर्डर और इमेज और कुछ भी नहीं। उसके बाद देखिए सबसे पहले यहाँ पे हम लोगों को यूआरएल देना पड़ता है, मतलब इमेज सोर्स देना पड़ेगा। और इमेज सोर्स यहाँ पे मैं क्या दूंगा, B O R B O R D R border dot J P G. उसके बाद क्या होता है, हम लोग को स्लाइस देना पड़ता है। तो स्लाइस जो है वो मैं यहाँ पे दे दूंगा, स्लाइस को हम लोग परसेंटेज में भी दे सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ फिलहाल थर्टी परसेंट दे रहा हूँ, ठीक है। कम बेसी करके हम लोग देख लेंगे बॉर्डर जब आएगा। उसके बाद में फिर हम लोग क्या दे सकते हैं, वाइड दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इमेज का जो वाइड है वो मैं यहाँ पे दे देता हूँ टेन पिक्सल, ठीक है। इमेज का जो वाइड है वो हम लोग टेन पिक्सल यहाँ पे दे देते हैं। उसके बाद हम लोग क्या दे सकते हैं, वाइड के बाद में फिर हम लोग दे सकते हैं आपका आउटलेट, जो आउटलेट था वो दे सकते हैं, तो वो भी मैं यहाँ पे टेन पिक्सल दे देता हूँ। और सबसे लास्ट में फिर हम लोग वो रिपीट वाला प्रॉपर्टी यूज़ कर सकते हैं, तो यहाँ पे मैं दे देता हूँ राउंड। और उसके बाद में अगर हम लोग अभी यहाँ जाएंगे और एक बार मैं इसको भी रिफ्रेश करूँगा तो ये पूरा गायब हो गया है। इसका मतलब है कि हम लोग इसका जो ऑर्डर है वो सही तरीका से नहीं दिए यहाँ पे। यहाँ पे थर्टी पिक्सल, पहले तो बॉर्डर का सोर्स, उसके बाद में स्लाइस, ठीक है, और फिर स्लाइस के बाद में फिर ये आता है। अच्छा, यहाँ पे अगर हम लोग इसका परसेंटेज को कम कर दें और यहाँ पे वाइड जो है इसको अगर मैं यहाँ फाइव पिक्सल कर दूँ और then अगर हम लोग यहाँ जाए और इसको रिफ्रेश करते हैं तब भी ये नहीं आ रहा है।
ये दोनों में से कोई एक प्रॉपर्टी शायद मैं गलत लिख रहा हूँ, एक बार मैं सिर्फ इतना लिखता हूँ, R O U R O U N D round, तो ठीक है, ठीक है, यही प्रॉपर्टी हम लोग लिखते हैं, ये बॉर्डर इमेज, और उसके बाद मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ। देखिए अभी आ रहा है, that means यहाँ पे हम लोग को जो देना है, यहाँ पे देखिए आपका ये तो ठीक आ रहा है, मगर उसके बाद में जो देना है, देखिए नीचे दिखाता है पहले बॉर्डर सोर्स ठीक है, फिर उसके बाद आपका बॉर्डर स्लाइस वो भी हम लोग ठीक दिए, फिर बॉर्डर वाइड, तो बॉर्डर का वाइड यहाँ मैं 40 पिक्सल कर देता हूँ। चलिए 40 पिक्सल, अच्छा 40 पिक्सल लिख रहे हैं तो प्रॉब्लम हो रहा है क्या? एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ, हट जा रहा है। तो यहाँ पे जो 40 पिक्सल मैं यहाँ लिख रहा हूँ, यहाँ मैं इसको खाली 40 अगर लिख दूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे अगर रिफ्रेश करूँ, हाँ देखिए वहाँ पे जो पिक्सल हम लोग अप्लाई कर रहे थे उसके कारण इस प्रकार से प्रॉब्लम आ रहा था। अभी देखिए यहाँ पे हमारा बॉर्डर दिख रहा है, तो इसको हम लोग थोड़ा कम कर देते हैं। यहाँ पे 40 नहीं लिख के यहाँ पे अगर मैं 10 लिख दूँ और फिर यहाँ जाऊँ और फिर मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूँ तो देखिए यहाँ आ रहा है। इसको हम लोग कम बेसी करके देख सकते हैं, तो कम बेसी करके देखना रहेगा तो यहाँ से भी देख सकते हैं, तो यहीं से हम लोग देख लेते हैं सबसे अच्छा। हर एक प्रॉपर्टी को यहाँ से हम लोग अरेंज करके देखेंगे। यहाँ चलते हैं हम लोग, इसको सेलेक्ट करते हैं और फिर से एक बार हम लोग देखते हैं। जैसे कि अगर यहाँ पे जो वाइड है इसको अगर हम लोग बढ़ाएंगे और घटाएंगे तो क्या होगा, देखिए इसको मैं दबा के यहाँ पे ये आपका 1 2 3, ठीक है, देखिए 29, 35, 38, ठीक है। और यहाँ पे लास्ट में और एक तो था क्या, आउटलेट भी हम लोग दे सकते थे जो हम लोगों ने यहाँ दिया नहीं है, ठीक है। यहाँ पे चलते हैं वापस हम लोग 48 यहाँ रख देते हैं, है ना। यहाँ 10 का हो जाए मैं यहाँ पे 48 रख देता हूँ और लास्ट में हम लोग आउटलेट दे सकते हैं, तो आउटलेट में यहाँ पे 10 लिख देता हूँ। और फिर यहाँ वापस आते हैं हम लोग और इसको अगर हम लोग रिफ्रेश करते हैं, ठीक है, तो 10 में यहाँ पे फिर दिक्कत आ गया है, तो 10 पिक्सल कर देते हैं हम लोग। और फिर मैं यहाँ जाता हूँ और इसको रिफ्रेश करता हूँ, तो ये आउटलेट में ही दिक्कत हो रहा है। लास्ट में हम लोग, अच्छा लास्ट में नहीं देना है, ये आपका यहाँ पे आएगा, ठीक है, सॉरी ये आपका यहाँ आएगा 10, और उसके बाद मैं यहाँ जाऊँगा, आउटलेट नहीं आउटसेट, सॉरी, ठीक है, आउटसेट। अब देखिए सब प्रॉपर्टी ठीक से काम कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे भी अगर हम लोग इसको चेंज करके देखना चाहे, जैसे यहाँ टेन परसेंट मैंने दिया था स्लाइस, इसको अगर हम लोग बढ़ा दे या घटा दे, देखिए अगर मैं इसको बढ़ा दूँ, देखिए देखिए यहाँ पे अभी और थोड़ा ट्वेंटी एट और थर्टी पिक्सल हम लोग कर दिए, फिर यहाँ फोर्टी एट था तो यहाँ थोड़ा और हम लोग बढ़ा के या घटा के देख सकते हैं। यहाँ पे ये आगे जा रहा है, इसको अगर हम लोग ऐसे कर दें, देखिए, ठीक है। अच्छा, ये सब के साथ में हम लोग और भी क्या कर सकते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये मैं फिर से इसको पीछे कर देता हूँ। देखिए जैसे पीछे हम लोग जो लिखे थे वो सारा कोड मैं यहाँ लेके आ जाता हूँ। हम्म, ये सारा कोड यहाँ पे हम लोग क्या दिए थे, आउटलेट दिए थे टेन पिक्सल, इसको ऐसे रहने देते हैं। यहाँ पे जो हम लोग स्लाइस कर रहे थे तो यहाँ पे स्लाइस में यहाँ पे अगर हम लोग फील लिख देंगे, फील, तो क्या होगा, देखिए यहाँ पे वापस जाते हैं हम लोग और अगर मैं रिफ्रेश कर दूं तो देखिए अंदर में भी ये फील होगा, अंदर में भी देखिए यहाँ पे इमेज आपका आएगा, ठीक है ना। ये फील हम लोग दे सकते हैं। बाकी आप जैसा इसको सजाना चाहते हैं आप यहाँ से देख सकते हैं, देखिए चेंज कर करके कि कैसा आप रखना चाहते हैं, बॉर्डर को कम करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हो, यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए देखिए बात समझ में आ रहा होगा आप लोगों को, कम बेसी करके आप यहाँ से इसको सजा सकते हैं। देखिए ठीक है, मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को border property, border image property समझ में आया होगा। अगर समझ में आया हो, ये क्लास अच्छा लगा हो तो मेरी इस क्लास को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।